आपके वास कितना वे पैसा हो, फिर भी उस पैसों से सचा प्यार नहीं पा सकते हैं मुसीवक्त के वाद कौन क्या है यह हमें पता चल जाता है इसी दिम पर वेस्ट आज मैं आपको अवे कि 2007 की एक हॉलिवड थ्रिलर मिस्ट्री मूवी एक्स्पेंट करने वाला हो स्टार्टिंग के बाद ही मूवी जो टन लेती है यह से बहुत ही इंट्रेस्टिंग बनाता है तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर करतीजे अब बिना किसी तरीके एक्स्पेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हैं हमें बताया जाता है हर साल ओपरेशन के वगत 21 मिलिएन लोगों को अनसेशा दिया जाता है इन में से सिर्फ 30,000 लोगों को यह सूट नहीं होता है ओपरेशन के वगको सोर नहीं पाते है और यह बहुत ही दर्दनाग होता है इनके हाथ पेर पैरलाइस्ट होते हैं ये पेन में शुस करते हैं पर कुछ भी कर नहीं पाते हैं इसके बाद हमें Dr. Jack दिखा जाता है Jack हमें बता रहा था कि जब आपकी डिद आनी हो वो आ ही जाती है आप उसके लिए कुछ कर भी नहीं पाते हैं मैंने बहुत सारे लोगों को operation में lost किया है पर आज पहली बार मेरे friend को मैंने खो दिया उसके friend का नाम है clay है वो गहता है clay जब आज सुबा उठा तो किसके बारे में सोच रहा होगा उसे लगता है को Sam के बारे में ही सोच रहा होगा Sam मैं clay की girlfriend थी अब आमें flashback दिखाय जाता है Clay अपनी girlfriend Sam के साथ रह रहा था ये दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करते है ये दोनों अपनी relationship को लेकर बहुत ही serious है और Clay को अब सब कुछ चीज अपनी mother को बतानी है actual में से आमें Clay की mother के लिए काम करती है तो इस वाजे से वो बहुत ही जादा nervous था उसकी mother को उनकी relationship गलत लग सकती है वो आज उसे बताने के लिए बहुत ही डर रहा था Sam ने Clay को काम पर छोड़ दिया वो कहती है तुम एक happy life deserve करते हो Clay उसे कहता है आज मैं मदर को बता ही दूँगा आज Clay की बहुत important meeting थी वो इसके लिए ज़रा डर रहा था वो अपने doctor friend Jack से बात करता है यह वही doctor है जो हमें story बता रहा था वो कहह रहा था कि मैं कभी वी अपने father की तरह successful नहीं हो पाऊंगा Jack ने उसे कहा तुम्हें इतना नहीं सोचना चाहिए इसके बाद Clay Jack के साथ hospital में आया Jack क्या था है operation में बहुत सारे error हो सकते है generally लोग doctor को ही blame करना पसंद करते है Clay का एक operation होने वाला था तो इसके procedure Jack उसे बता रहा था actual में Clay का heart बहुत ही weak है तो उसे heart transplant की जरूद पढ़ने वाली है वो अभी waiting list में है जब उसे heart मिल जाएगा तब तुरंद उसके surgery हो जाएगी Clay अपने friend पर बहुत trust करता है तो उसी से heart transplant करवाने वाला था Jack ने Clay को समझाया तुमारा operation बहुत ही dangerous है अगर तुमें अपनी life में कुछ करना होगा तो अभी कर डालो जिससे तुम प्यार करते हो उसे बता दो कि तुम उसे बहुत प्यार करते हो शायद इसके बाद तुमें कोई भी मोका ना मिले Jack से मिलने के बाद Clay अपनी मदर से मिला उसका नाम है लीलित आज लीलित के साथ एक बहुत ये बड़े sergeant थै उनका नाम था Dr. Jonathan Jonathan ने बड़े-बड़े TV अक्टर्स का भी ट्रांस्प्लाइंट किया था रिलीत चाहती थी कि Clay का ओपरेशन एक बेज डॉक्टर से गो पर Clay अपने फ्रेंड पर बहुत ट्रस करता है राद में Clay ने अपने ओफिस के पार्टी पर पर जापने इस कंपनी से बात की वो उनसे कहता है मेरा हाड़ वीक है पर मेरा धिमाग तेज है मैं आपको कोई भी नुकसान होने नहीं दूँगा उसका confidence बात करने का तरीका ये सब देखकर है कंपनी अब उसके साथ डील करने के लिए रेडी थी उसकी मदर उस वर बहुत ही प्राउड है क्ले ने notice किया था कि शायद लिली जॉनतन को पसंद कर दिया तो उसके बारे में उसे वो बात करता है लिली तने का तुमारे फादर के जाने के बात मुझे किसी में भी interest नहीं है जब फादर की date हुई थी तो खले बहुत ही छोटा था तो लिली तने पूछा कि अपने फादर के बारे में तुम कुछ जानते हो खले कहता है कि मुझे उनकी date ही आथ है उनकी smile ही आथ है उसे अपने फादर के बारे में बात करना अच्छा नहीं लगता उसे लगता है कि उसके फादर बिजनेस में बहुत ही पेस्ट है और कभी भी उनकी जगा नहीं ले सकता यह एक बार हम देखते हैं सैम लिलित को उसके अपॉन्मेंट्स के बारे में बताने के लिए आई हुई थी कले ने अब तक अपनी मदर को कुछ भी नहीं बताया तो इस वज़े से सैम गुसा होकर वहाँ से जा रही थी कले उसके पीछे बेज़ जाया कहता है कि मेरे साथ चलो जाकर उसने अपनी मदर को सब कुछ बता दिया लिली दिन पर गुसा होगी कहती है सैम एक लायर है उस पर त्रस नहीं कर सकती उसने कले को समझाने की कोशिश की पर कले माननी रहा था लिली द कहती है तुम उसे चुन सकतicação या मुझे कले कहता है कि ऐसा अल्टिमेटम देना गलत है और वो सैम के साथ यहाँ से चला गय और साम को इस जगड़े की वज़े से बुरा लगता है कले ने कहा कि कभी ना कभी तो होना ही था उसने अभी साम को मैरेज के लिए प्रपोस कर दिया वो आज राधी उसे शादी करना जाता था वो अपने फ्रेंड जैक को बुलाता है और जल्दी से जाकर शादी कर लेते है आज ये दोनों बहुत खुश थे ये इंटिमेट होने वाले थे तब इकले को मैसेज आ जाता है कले की सरजरी करे जिस हार्ड का वेट कर रहे थे ये फाइनली उन्हें मिल चुका है ये जल्दी से हॉस्पिटल में बहुश गए जैक सारे डॉक्टर से कले को मिलवाता है लिलित को भी नोटिविशन आ गया था तो वो भी यहाँ बर बहुश गई थी वो फेसे कले को समझाने की कोशिश करती है कि जोनादने बहुत ही अच्छे डॉक्टर है तुम्हें उनसे ही ओपरेशन करवाना चाहिए पर कले इस बात के लिए नहीं मानता कले ओपरेशन के लिए रेडी हुआ सम कहती है जल्दी से वापस आ जाओ हम अमारी न्यू लाइफ स्टार्ट करेंगे ये दोनों इसके लिए बहुत खुश थे वेटिंग रूम में लिलित अब भी सम से बात नहीं कर रही थी वेंडिंग मशीन से कुछ निकालने की कोशिश करती है तो सम ने कहा कि कभी-कभी आपको ज़रा वेट करना पड़ता है ये मशीन ज़रा फॉल्टी था सब डॉक्टर मिलकर ऑपरेशन के लिए रेडी होने लग गए तब ये वहाँ पर लैरी नाम का डॉक्टर आता है आज रात ऑपरेशन के लिए कोई और डॉक्टर आने वाला था पर उसके जगह पर लैरी आ गया इससे सब डॉक्टर जर गए जैक सबसे कहता है सिर्फ खिलाडी चेंज हो गया है प्लान अब भी वही है यह operation करना continue करते है जैक निकले से कहा कि अब मैं तुम्हें एनस्टिशा दोंगा तुम सो जाओगे कुछ भी कर नहीं पाओगे इस नीन को तुम enjoy करना तुम्हें कुछ भी feel नहीं होगा एनस्टिशा देने के बाद कले को नीन आने लग गए वो अपने सबने में सैम को देखने लग गया अचानक से operation में जो भी हो रहा था यह सारी चीज़े उसे feel होने लग गए जैसे कि हमें movie के first में बताया गया था कभी कभी एनस्टिशा काम नहीं करता लोग पूरी दरीगे से paralyzed होते है पर फिर भी सारी चीज़े महसूस कर पाते है अब clay operation की छोड़ी छोड़ी चीज़े महसूस कर रहा था वो चिला कर जैक को बताने की कुशिश करता है कि अब सब कुछ वो feel कर रहा है पर कुछ भी कर नहीं पाता उसके आग बन थी और सब को लग रहा था कि वो deep sleep में है जैक फिर उसे cut करना start करता है उसे बहुत ही ज़ादा pain महसूस हो रहा था पर कुछ भी कर नहीं पाया उसने अपने mind को control करने के लिए Sam के बारे में सोचना start कर दिया थोड़ी देर तो रिलाक्स रहा पर बाद में उसे अपने father की date याद आने लग जाती है उसे बहुत सारी random सी memories याद आती है तो उसमे Sam सो first time कैसे मिला था ये भी उसे याद आता है Sam Clay के लिए curious थी तो उसके room में आ गई थी उसकी सारी चीज़े देख रही थी Clay ने उसे पकड़ लिया था और इसी तरीके से उनकी love story स्टार्ट हुई थी इनकी first date पर Sam Clay को Brooklyn लेकर गई थी Clay बहुत ही ज़ादा अमीर है तो कभी भी उसने Brooklyn को देखा नहीं था इसके parallel में हम देते हैं Sam और Lily जब wait कर रहे थे तो Sam के पास एक doctor आया वो उसे बुछता है क्या मैंने यहाँ पहले तुम्हें कभी देखा है Sam ने उसे अपनी ring दिखा है तो वहाँ से और चला जाता है Lily नोटिस करती है कि Sam ने दो rings पहनी है उसे पता चला Sam और Clay ने आज रहती शादी की थी यह बात उसे अच्छी नहीं लगती Sam की पर्स नीचे गे तो उसमें Clay की सब medicines रखे हुई थी वो हमेशा Clay का खैल रखती थी यह Lily ने देखा और वो realize करती है कि Sam भी Clay से बहुत प्यार करती है उसके लिए केर करती है तो अब वो ज़रा relax थी Lily ने का कि Clay को अलग-अलग allergies है पर Sam को इसके बारे में पता था Lily सिर्फ Sam के लिए वरीड थी Sam आकर उसे गले लगा लेती है फिर से हमें Clay का operation दिखाया जाता है डॉक्टर लैरी ज़रा break के लिए यहां से चला गया तो सारे डॉक्टर्स मिलकर discuss करने लगते है इन में से एक डॉक्टर पटनाम ने का कि अब हमारे plan का क्या लैरी हम पर नज़र रख रहा है Jack कहता है कि लैरी रंग है उसे कुछ भी याद नहीं होगा अब break के वक भी हो दारू पी रहा होका इनका plan था कि Clay को इस operation में हो मार डालेंगे और इसी plan को continue करने वाले थे इस सब बाते के लिए सुन रहा था इससे वो बहुत ज़्यादा disturb हो गया वो उट कर यहां से भागनी की कोशिश करता है उसे लगा कि वो उट शुका है पर वो वही बेट बर पड़ा हुआ था उसी के mind में अलग-अलग जगा पर वो खुम रहा है Larry जब बाहर आ है तो Sam उसे बात करती है कहती कि operation कैसा चल रहा है Larry ने कहा कि सब कुछ ठीक है पर Sam नो डिस करती है कि Larry ट्रंग है सब कुछ हमारे plan के according ही होगा इसका मतलब है Sam भी इनके plan में शामिल थी Clay से तो उसके marriage हो गई है तो उसके मर जाने के बाद सारी property उसे ही मिलने वाली है तो उसी ने इस सब plan बना हुआ था Jack को realized हुआ था कि Clay के साथ जो वो कर रहा है यह बहुत ही गलत है वो डर रहा था और अब यह operation वो complete नहीं करने वाला था Sam उसे समझा थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा इसे को कुछ भी शक नहीं होगा जो उने start किया है वो finish करते है Clay सारी चीजों को लेकर सोचने लग गया अपने subconscious mind में उसे याद आता है यह जैक के ओफिस में उसने सैम का फोटो देखा था पहले सैम और जैक यह दोनों एक साथी काम करते थे लेकों फजाने के लिए सैम ने अपना नाम चेंज कर लिया सारी आइडेंटिटी चेंज करकर वो लिलिद की यहाँ पर काम करने लग गए सैम जैक को समझा रही थी कि हमें पूरी लाइफ में अब काम नहीं करना पड़ेगा जल्दी से इस ओपरेशन को हम खतम करते हैं यह सब सुनने के बाद क्ली को बहुत बुरा लगा वो अनकॉंशेस था फिर भी उसकी आखों में आसु आगे जैक क्ली का हार्ट बदल देता है और इस हार्ट को बन करने के लिए इंजेक्शन उसे इंजेक करना था यह जैक को करना सही नहीं लगता वो डर रहा था तो सैम खुद इंजेक्शन हाथ में लेकर क्ली को दे देती है कले के अपने प्यार के हाथों ही डेथ होके सैम को उसके लिए कुछ भी महसूस नहीं होता जब वो वापस लिलित के पास आए तो गहती कि ओपरेशन ठेटर में सब कुछ ठीक है लिलित को लग रहा था कि कुछ ना कुछ तो गरवड है अब तक डॉक्टर को आज आना चाहिए था सैम उससे गया थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा कले को कुछ भी नहीं होगा उसके पास जीनने के लिए बहुत साइर रीजन्स है फिर से हम कले का सबकॉंशन देखते हैं और वो बहुत स्याइड था उसे अब कुछ भी समझ में ने आ रहा था कले का सबकॉंशन घर आता है अपनी डेथ का वेट करता है लैरी जब उने ब्रेक से वापस आया तो जैक इस तरीके से ब्रिटेंड करता है कि कले का हार्ट खराब था इसी वज़े से उसके डेथ हो गई इसके बाद जैक जाकर लीलिट को बता देता है कि कले का हार्ट सही नहीं था उसके डेथ हो गई है लीलिट उस वर बहुत गुस्सा आऊ गए कहती कि सब कुछ तुमारी वज़े से हुआ है डॉक्टर लैरी लीलिट के पास है कहती है हमें आपकी पर्मिशन चाहिए कले को हमें बैपास से निकालना है लीलिट पूछती कि इसका क्या मतलब लैरी ने कहा कि कले अब भी जिन्दा है पर उसके पास हार्ट नहीं है वो सिर्फ मशीन के साहरी जीरा है वो इस तरीके से हमेशा नहीं जी सकता लीलिट ने कहा कि फिर उसके लिए अलग हार्ट ले करा लैरी कहता है इस तरीके से इजिली हार्ट नहीं मिलता वो उसके लिए कुछ भी नहीं कर सकते लीलिट कहती कि मुझे सोचने के लिए वक्स चाहिए सब लोगों को उसने बाहर निकाल दिया वही जगावर बेटी और उसके पास जो भी गोलिया थी यह सारी गोलिया उसने ले ली उसकी वही पर डेथ हो जाती है अब हम देखते हैं कि खले की सबकॉंशेस में लिलीट भी उसके पास आ चुकी है यह दोनों एक दुसरे से बात कर सकते थे लिलीट ने सुसाइड करने से पहले जॉनातन को कॉल कर दिया था तो उसकी सारी टीम यहाँ पर पहुच जाती है लिलीट अपना हार्ट लेको दे सके इसी वज़े से उसने यह सब किया हुआ था जल्दी से जॉनातन हार्ट लास्पांट के लिए रेडी हो जाता है जॉनातन यहाँ पर पहुचने के बाद सब कुछ समच चुगा था कि जैक ने किया क्या है जैक के साथ जो भी डॉक्टर है यह जल्दी से डर कर वहाँ से भागने लग जाते है फिर से हमें एक ले का सबकॉंशनस दिखाया जाता है ले मदर से पुछता है कि आप यहाँ कैसे कि आपको सब कुछ पता था मदर कहती कि पहले तो मुझे कुछ भी पता नहीं था पर सैम ने जब वेंडिंग मशीन से कुछ निकालने में मेरी हेल्प की तो मुझे पता चला कि वो यहाँ पर काम करती थी मैंने उसकी बैक चेक की तो मुझे उसके मेल्स मिले उससे चीज कन्फर्म हो गई जब मुझे तुम्हारी डेट के बारे में पता चला तो सारी चीज़े क्लेर हो गई थी वो उसे बचाने के लिए कुछ भी कर सकती थी हम देखते हैं कि सारे डॉक्टर्स भाग रहे थे पर लैरी ने पुलिस को बुला लिया लिलित का हाट निकाल कर कले का ट्रांस्प्लांट हो रहा था जैक सैम को लेकर अपने ओफिस में आ जाता है कहता है कि हम जल्दी से यहां से भाग चलते हैं सैम ने कहा कि मुझे भागने की जरूरत नहीं है मैं अब भी कले की वाइफ हूँ हमने क्या क्या इसके बारे में किसी को भी पता नहीं है वो जैक को लॉक कर कर जा रही थी तो जैक कहता है जो सिरीज तुमने क्ले को दी थी उस पर तुमारे फिंगरप्रिंट से है तुम्हे बच नहीं सकती सैम को पच्टा होने लग गया वो जैक के साथ जाना चाहती थी पर जैक अब यहां से नहीं जाना चाहता उसे पता है कि उसने बहुत गलत किया और इसकी सजा वो भूधने वाला है सैम को पुलिस पकड़ लेते हैं हम फिर से कले का सबकॉंशिस देखते हैं कले अपनी मदर से गयता है या अब मैं अगर जिन्दा भी रहा तो मेरे लिए उस वर्ल्ड में कोई भी नहीं है कुछ कर सकते हो कले ने कहा कि मैंने बहुत कोशिश की पर मेरे फादर की तरह में सक्सेजफून नहीं हो पाए मधर कह थी तक तुम्हारे फादर से बिजनिस में सक्सेजफूल थे as a person वो इतने अछे नहीं थे जिस दिन उनकी डेथ हुई थी इसके बारे में मदर ने कले से कहा उस राद उनका बहुत बड़ा जगड़ा हो रहा था फादर ने मदर को भी मारा था गुसा आओकर वो कले को भी मारने वाले थे तब इम मदर ने एक रॉड लेकर उने मार दिया वो उपर के फ्लोर पर थे और वहां से नीचे गिर गए थे तो सब को लगा था कि ये सिर्फ एक एक एकसिडन्ट था कले उस वक बहुत ही छोटा था उसने सब कुछ देखा था पर उस बात को भूल चुका है लिद कहती है मैं तुमारे फादर के बारे में सिर्फ तुमें पॉजिटिव चीज़े ही बताती थी तुम तुमारे फादर से बहुत बेटर हो तुमें अब अपनी जिन्दगी के लिए लड़ना है कले भी अपनी मदर की विश्मान लेता है और वो भी अब जीना चाहता था ओपरेशन सक्सेस्फुल हो गया और अब वो होश में आ जाता है जैक जो हमें स्टोरी बता रहा था तो हमसे कहता है हम सब लोगों ने बहुत गलत किया हमें इसकी सजा भुगत नहीं पड़ेगी सबसे इंपोर्टन चीज यह है इसके साथ यह मूवी एंड हो जाती है एक माग का प्यार क्या होता है यह मूवी हमें सिखा कर जाती है तो आज का वीडियो हम यहीं कतम करते है अगर आप कोई अच्छा लगा तो फ्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता है तो तो फ्लीज इस चानल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन नावन में मत भूलिएगा हम फेसे मिलेंगे और एक निमुग के साथ तब तके लिए थैंक्यो और आप अपने आपका ख्याल रखिया